कोई ऐसा कोई रोमांटिक सौंग सुनाना चाहेंगे जो आपका बहुत पसंदिदा हो बिलकुल मैं सुनाता हूँ मेरे दिल विच रहके मेरे दिल दाहाल न जाने तेरे बाजों कलिया बैके बैके रोंद नुमाने जीना मेरा है मरना मेरा नाल तेरे सीकर एतबार मेरा मैं करा इंतिजार तेरा तु दिल तु यू जान मेरी मैं तेनू समझावा की प्यूरिफुल प्यूरिफुल यह जो महनत है इतने दिनों का न संखर्ष जो है वो आपके गले में अभी दिखाई दे रहा है आपकी आवाज में सुनाई दे रहा है और साथ में अगर मैं काऊं की भविश्य आप कहा दिखना चाहती क्योंकि आपके गाउं से पहले तो मैं उसके बारे में चर्चा करना चाहूंगी कि बहुत रिसंट्ली एक लड़का जो है आपके गाउं से बहुत उचाई पे जा रहा है बहुत हम लोगों को उचाई पे जी बिलकुल और मुझे बड़ी खुशी है कि वो इतना आगे गया है और मेरी धेर सारी शुबकामनाएं आशिरवात कि वो और भी आगे जाए जिस जगह पे वो हमेशा जहां से वो रिज्जेक्ट होके आया था इंडियन आडल के मंद से वहाँ पे उसको ओफर्ड किया जा रहे हैं कि अगले सीजन में हमारे साथ खरे रहें गया अपने सुना तो कहसा लगा बहुत अच्छा लगा क्योंकि बहुत टाइम से यह था कि शीख रहा है वो अपने परिवार में भी चीजों को देख रहा था और चीक्ड करते करते उसको आज अगर इतना फेम मिला तो इंडियन आइडल, सारे गामापा, राइजिंग स्टार, इंडियास गॉट टाइलेंट, इन सब में मैंने ओडिशन्स दिये, बट अनफॉर्चनेटली कहीं सेलेक्शन नहीं है, ऐसा क्यों, मतलब बहुत सारे लोग यह कहते हैं, कि आज बिहारी होने के कारण भी बहुत जग उनको क्या कमी ऐसी नजर आती है, हम लोगों में या और भी लोग जो रिजक्ट होते हैं, तो उनका शायद कुछ पैरामीटर्स होता होगा, जिसमें हम खरे ना उतरे हों